नमस्कार, मैं हूं इंदु आहूजा और आज मैं आपको बताने वाली हूं कि पैसे की बरकत के लिए पोटली किस तरह से बनाएं। इसको आप चुंबक पोटली भी बोल सकते हैं। कोई भी वीडियो की सीरीज़ आप मिस ना करें, क्योंकि अगले वीडियो में आपको पता चलेगा किस तरह से इसकी पूजा करनी है। आज मैं आपको बताऊंगी पोटली किस तरह से बनानी है। तो सबसे पहले आपको लेना है एक नॉर्मल लाल रंग का कपड़ा जो कॉटन का होगा, लेनी है छः लाल गुंजा। इसके बाद जो नेक्स्ट चीज़ आपको लेनी है वो है कमल गट्टे के बीज, चार लेने हैं यहाँ पे, हल्दी की गांठ एक, और फिर आप इसके बाद जो अगली चीज़ लेंगे वो है गोमती चक्र। यहाँ पे ग्यारह गोमती चक्र लिए हैं, एक मोती शंख ऑप्शनल है ये। और अब मैंने ली है कौड़ियाँ, यहाँ पे दो मैंने पीली कौड़ी ली है और तीन मैंने काली कौड़ी ली है। आप चाहे तो साधारण कौड़ियाँ भी यहाँ पे ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि आप ऐसे ही ले, लेकिन पांच लेनी है आपको। कलावा लिया, आप चाहे तो साधारण धागा भी ले सकते हैं लाल रंग का। अब ये पोटली में, ये कपड़े में सारी चीज़ें आपको इकट्ठी कर लेनी है, एक साथ डाल दें और इस तरह से इसकी पोटली बना दें। अब आगे इसकी पूजा विधि कैसे है वो आपको अगले वीडियो में पता चल जाएगा। और दिवाली के बाद आपको ये पोटली लेनी है और अपने घर की तिजोरी या कैश ड्रॉर में आप इसको रख सकते हैं। एक साल तक इसको आपको ऐसे ही रखना है। आप चाहें तो दो पोटली भी बना सकते हैं, अपने व्यापार स्थान के लिए भी एक और इस तरह से आप बना सकते हैं। क्या करती हूँ, जो पुरानी पोटली जो पिछले साल की पड़ी है उसको मैं दिवाली से पहले ही, ये पूजा करने से पहले पुरानी पोटली को कहीं पे भी मिट्टी में जाके मैं इसको दबा देती हूँ कोई भी पेड़ के नीचे, और फिर दोबारा से ये नई पोटली बनाती हूँ और इसको मैं तिजोरी में रख देती हूँ, क्योंकि वो मूवमेंट होना बहुत ही ज़रूरी है। अगर हम यूं ही तिजोरी में से पोटलियाँ जमा करते चले जाएंगे तो इस तरह से पैसे की बरकत नहीं होगी। उसका मूवमेंट, उसका एक आगे बढ़ना बहुत ही ज़रूरी है। तो अगर ये साइकिल इस तरह से चलेगा तो बरकत आपके घर में ज़रूर होगी। तो पुरानी पोटली सबसे पहले आपको मिट्टी में दबानी है, उसके बाद आपको ये न्यू पोटली बनानी है। और धनतेरस से पहले कभी भी आप इस पोटली को बना के रख सकते हैं। ये सारी सामग्री आपको किसी भी पूजा की दुकान पे बहुत ही आसानी से मिल जाएगी। अगर एक आध सामान आपको नहीं मिल पाया तो कोई बात नहीं, आप ऐसे में छः लौंग और छः इलायची हरी वाली आप उसमें डाल सकते हैं। कैसे लगा ये मेरा वीडियो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा। और हाँ, ज़रूर से ये पोटली बनाइएगा, देखिए वाकई में इससे घर में आपके बरकत आने लग जाएगी। एक बार ये उपाय करके तो देखिएगा, वाकई में सुपर्बली ये बहुत ही अच्छे से काम करता है। ठीक है, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप अपना पूरा पूरा ध्यान रखिएगा। I wish you all the best, God bless you, take care, bye.